हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि बिहार कर्मचारी चयन आयोग बिहार एसएससी की तरफ से जो है 2014 में जो सीबीटी टेस्ट हुआ था उन लोगों का मेंस जो है 2021 में क्लियर किया गया था और टंकन परीक्षा जो उन लोगों के होने वाली थी उनमें जो है बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिल रहा है, जो कि आज एक लेटर जो है ऑफिशियली जारी किया गया है। तो आज की इस लेटर में जो है टंकन के बारे में जो है टाइपिंग टेस्ट के बारे में क्या-क्या बातें बताए गए, किस फ़ॉन्ट पे उन लोगों का टाइपिंग जो है होने वाला है, मैं आज इस वीडियो में पूरा जो है डिटेल से आप लोगों को बताने वाला हूं। तो आप लोग मेरे साथ अंत तक वीडियो में बने रहिए। और दोस्तों, अगर आप इस चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि इस चैनल के द्वारा जो भी अपडेट दिया जाए उसका सीधा नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि बिहार कर्मचारी चयन आयोग वेटनरी कॉलेज पटना आवश्यक सूचना, आप लोगों को जो है आवश्यक सूचना दिया जा रहा है। आप लोग देख सकते हैं कि 27/1/2021 का ये लेटर है और आप लोग इस लेटर में जो है थोड़ा ऊपर आएगा तो आप लोगों को यहाँ पे जो है टंकन के बारे में जो है पूरा डिटेल्स में आप लोगों को बताया गया कि आप लोगों को जो है टंकन जो है किस तरह से होने वाली है। आप लोगों का टाइपिंग टेस्ट जो था वो आप लोगों को जो यहाँ पे नोटिस निकल के आ रहा है कि प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2014 में सम्मिलित वैसे अभ्यर्थी जो कि टंकन टेस्ट के लिए, टंकन टेस्ट वाले पदों को अपनी जो प्राथमिकता विकल्प में अंकित किए हैं, तो अगर जो भी पोस्ट आप लोगों ने फिलअप किया था, अगर उन उनमें जो आप लोगों का टंकन टेस्ट टाइपिंग टेस्ट जो है बचा हुआ है तो उन्हें सूचित किया जाता है कि टंकन जांच परीक्षा केवल मंगल फॉन्ट में ली जाएगी। तो दोस्तों, आप लोगों को पता है कि पहले जो है कुर्तीदेव फॉन्ट पे जो है बिहार में जो भी टाइपिंग टेस्ट लिए जाते थे वो जो है कुर्तीदेव फॉन्ट पे लिए जाते थे, लेकिन अब आप लोगों को यहाँ पे चेंजेस देखने को मिल रहा है। यहाँ पे जो आप लोगों को स्पष्ट कर दिया कि आप लोगों का टाइपिंग टेस्ट जो है मंगल फॉन्ट पे लिया जाएगा। इससे पहले भी जो है बेल्ट्रॉन के अभ्यर्थी जो है मंगल, मंगल फॉन्ट पे टाइपिंग टेस्ट जो है दिए थे, उन लोगों को भी फॉन्ट जो है चेंज कर दिया गया था। तो आप लोग जो भी जो है यहाँ पे निर्देश दिया जाता है कि वे टंकन जांच परीक्षा है तो मंगल फॉन्ट के लिए तैयार रहें। तो अगर आप जो है वैसे अभ्यर्थी हैं और टाइपिंग टेस्ट का जो है तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग जो है अभी से जो है मंगल फॉन्ट पे टाइपिंग चालू कर दीजिए, क्योंकि आगे चल के जो आप लोगों को जो है ताकि कोई दिक्कत ना हो और आसानी के साथ जो आप लोग मंगल फॉन्ट को समझ पाएँ और अच्छे से जो आप लोग टंकन दे पाएँ। तो दोस्तों, इसके लिए जो है आप लोगों को हो सकता है कि कोई सॉफ्टवेयर परचेज करना पड़े, क्योंकि इतने आसानी के साथ आप लोगों को जो है मंगल फॉन्ट पे टाइपिंग नहीं हो पाएगा। कुर्तीदेव जैसे जो है ये थोड़ा कुर्तीदेव से आप लोगों का अलग होने वाला है, तो आप लोग समझ सकते हैं। तो आप लोग अगर जो है टंकन टेस्ट के लिए तैयार हैं तो आप लोग जो है मंगल फॉन्ट पे तैयारी कर लें और पूरी तरह से आप लोग तैयार रहें, क्योंकि आप लोगों का जो है टाइपिंग का टेस्ट जो है कभी भी लिया जा सकता है। तो इससे रिलेटेड अगर आगे कोई भी अपडेट आती है तो मैं इसी तरह आप लोगों को जो है इस चैनल के माध्यम से अपडेट करते रहूँगा। और अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।